जी, आपका शुभ नाम?
Rajesh ranjan jha.
इस मंदिर के बारे में आपको कहाँ से जानकारी मिली?
इस मंदिर के बारे में मुझे जानकारी मिली, हमारे एक मित्र हैं तो उन्होंने हमको बताया कि मतलब मेरे बच्चे की फिजियोथेरेपी चल रही थी, तो उन्होंने बताया कि एक बार आप बजरंगबली के मंदिर में जाओ और यहाँ पे बाल रूप में बजरंगबली है।
जी।
तो बताया कि यहाँ पे सिर्फ मतलब सबसे ज़्यादा बच्चों का ही है हिसाब किताब, तो एक बार आप वहाँ जाओ, वहाँ जाने के बाद बच्चे के साथ जो भी दिक्कतें हैं सारी पूरी हो जाएगी। फिर मैं यहाँ पे मई में आया तो फिर मैं कंटिन्यू विद फैमिली के साथ आता रहा और मेरे को 2 या 3 मंगलवार के बाद ही फिर यहाँ से रिजल्ट मिलना शुरू हो गया। फिर जो परेशानी थी सब बजरंगबली ने बच्चों के ऊपर से हटा दी। और फिर वो एक ऐसा मतलब वो हो गया कि अभी मैं पीछे कहीं से आ रहा था तो मतलब ऑटोमेटिकली लगाव हो गया।
लगाव एक हो गया। जी जी जी
और अब तो अभी तो खैर 5 बजे खुलता है मंदिर, तो अब ये खुला है 5 मिनट पहले। अभी 7 बजे से आप देखना आपको यहाँ पर पूरे में क्राउड मिलेगा, कहीं दूर दूर तक कोई आपको जगह नहीं मिलेगा।
जी जी।
गाड़ी वाड़ी की पार्किंग फुल हो जाती है, रोड पे लगाना शुरू करते हैं लोग। और मंगलवार को ही रहता है यहाँ पे जो भी, और सुंदरकांड का पाठ होएगा, सब होएगा अभी।
और बाबा के बारे में जानकारी मिली आपको?
हाँ जी, बाबा के बारे में जानकारी मिली और इनके जो मतलब ये नीम करोली वाले बाबा, वैसे तो काफ़ी बड़े बड़े सेलिब्रिटी जाते हैं, तो यहाँ पे मतलब मैं मानता हूँ कि जो नहीं जा पाते हैं ना, अगर नैनीताल वगैरह शिमला में इनका बहुत बड़ा मंदिर है, तो उधर अगर जो नहीं जा पाते हैं तो अगर वो यहाँ आ जा रहे हैं ना तो भी मेरे हिसाब से बराबर है वो चीज़।
जी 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 जी
मतलब कि मैं नहीं जा पाया उधर तो मैंने यहीं आना शुरू कर दिया रेगुलर।
जी
बाकी ये है कि कैसा भी कष्ट हो, अगर कोई रेगुलर यहाँ आता है तो 2 से 3-4 मंगलवार में ही उसका रिजल्ट आ जाएगा उस चीज़ का।
जी जी
ये इतना मुझे पूरा विश्वास है, क्योंकि बहुत शक्ति है बजरंगबली में। वो तो वैसे भी कलयुग में कहा गया है कि बजरंगबली अभी भी है पृथ्वी पे, तो देखता हूँ मैं।
जी जी जी। हाँ जी, हाँ जी। और अपने साथियों, अपने लोगों से क्या कहना चाहेंगे?
साथियों और लोगों से कहना चाहूँगा कि देखिए, भगवान हर मंदिर जाना चाहिए, हर भगवान के पास जाना चाहिए, लेकिन जैसे बच्चों को लेके बाल रूप में बजरंगबली है यहाँ पे, तो कोई भी इस तरीके की किसी को परेशानी होती है या किसी की कोई ऐसी मन्नत है जो पूरी नहीं हो रही है, काफ़ी देखिए हर एक मनुष्य को कष्ट झेलना पड़ता है, क्योंकि श्री रामचंद्र भगवान को भी 14 वर्ष के वनवास काटने पड़ गए, तो मनुष्य की ज़िंदगी में तो है ही ऑलरेडी परेशानी, तो कहीं ना कहीं उसके रास्ते भगवान ही निकालते हैं। तो एक बार आए और यहाँ बजरंगबली के दर्शन करें।
जय श्री राम।
जय श्री राम। 100% उनको मुरादें पूरी होगी।
जय श्री राम।